हां जी बेटा गुड मॉर्निंग बेटा कल हमने एक न्यू टोपिक स्टार्ट किया था असेस्मेंट और पार्टनर्शिप आज इस टोपिक का बेटा सेकेंड लेक्चर है और आज की क्लास में बेटा हम डिसकस करने वाले हैं तो चलिए इससे स्टार्ट करते हैं हां जी इस कंसेप्ट को समझाने के लिए मैं एक एग्जामपल ले रहा हूं उस एग्जामपल की हेल्प से हम इसे समझेंगे देखिएगा ध्यान से हां जी ये बेटा हमारी इंडियन गवर्मेंट है और ये बेटा हमारा टेक्स पेर चैश्पेर बेटा मिने अभी फिलहाल यहां पर एक इंडिजूल लिया है इंडिजूल हमारा टेक्स केर तोटल इंकम कितनी है 25 लैफ जिसके अंदर बेटा 20 लैख उसकी बिजनेस और प्रोफेशन हैड की इंकम है ठीक है जी और अर पाने का राइट भी है ठीक है उसने कुछ सेविंग्स की है जिसकी वज़े से उसको बेटा दो लाखर पर की क्या मिल रही है डिड़क्शन इन दोनों सेक्शन के अंडर तो मुझे Mr.x की टेक्स लाइडिटी गैल्कूलेट करनी और ध्वैं से सुनियेगा जो हमारी गॉवर्मेंट है या इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के लिए इंकम Tech Department अपने Techs Pair को छिए को Mena Effect में सेविंग करने के लिए बहुत सारे टूल्स बनाए गए इंकम टेक्स दिंपार्ट्मेंट के दौरा Techs पेस को Techs की सेविंग करने के लिए बहुत सारे टूल्स दिये गए तो यहां में मैं तीन टूल्स की चर्चा कर रहा हूं एक सेक्शन थर्टी फाइव एडी एक विटा सेक्शन एटी एच टू एटी डबल आर बी और एक विटा सेक्शन टैन डबल ले यह सेक्शन बेटा मैं डीटेल में भी आपको करवाऊंगा अभी फिलहाल इनके नाम याद रख लीजि होगा ठीक है जैसे इंश्रेंस बिजनेस है हां जी बेटा प्लड चेन फैसलिटी एक बिजनेस आता है कोलड चैन कोलड चैन फैसलिटी का बिजनेस को बिटा इसी में आता है तो बस अभी फिलाल इसका सेक्शन याद रख लीजिएगा 3580 इस रिलेटी तू स्पेस्टिफा इन सेक्शन में गवर्मेंट ने डिडेक्शेंश अलाओ की सब्सक्राइब कुछ एक स्पेशल बिजनेस के लिए ने जैशे पोर एक्ग्जाम्पल 80RB के अंडर और section 10AA ये बिटा किसके लिए special economic zone के लिए ये बिटा special economic zone के लिए बनाये गए इसके अंदर जो deduction की percentage है 50% to 100% vary करती है अलग-अलग business के type पे depend करते है तो अभी फिलाल इन लोगे बिटा नाम याद रख लोगे section 35 AD section 80 H2 80RB and section 10AA ये बिटा तीनों section किसलिए बनाए गए है taxpayer की tax की saving के परपसे बनाए गए यदि कोई taxpayer tax की saving करना चाहता है तो वो इन तीनों sections का benefit लेकर tax की saving कर सकता है ठीक है जिक है अब बेटा यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं एक section है हमारा एक टीडबल जी एक section एक टीडबल जीए ध्यान से सुनिएगा बटा ये जो सेक्शन है section 80 डबल जीए जो हमारा एक्जांपल में लिए taxpayer मिस्टर एक्स जिसकी 25 लाखर पर टोटल इंकम है और उसकी 20 लाखर बिटा बिजनेस की इंकम है और बिजनेस उसका कौन सी चीज़ का है मिस्टर एक्स का बिजनेस है वेस्टेज को क्लेक्ट करना बायो डिग्रेडेबल वेस्ट होता है कुछ वेस्टेज जैसा होता है जिसको री साइक्लिंग करके useful प्रोड़क्ट में कनवार्ट किया जा सकता है तो यहां पर मैं ऐसे वेस्ट की बाद कर रहा हूं जो बायो ड इग्रेडेबल का मतलब जिसको बेटा उसकी साइक्लिंग करके जिसको किसी useful चीज में कनवार्ट किया जा सकता है तो मिस्टर एक्स का यह बिजनेस है और गोर्मेंट ने गोर्मेंट कहती है कि कोई भी व्यक्ति अगर इस टाइप का बिजनेस करेगा तो उसको सेक्शन एक कि डबल जे एक एनुसार पांच सालों तक हंडर्ड परसेंट चूट में देगी जितना भी प्रॉफिट वो कम आएगा उस बिजनेसे उसको सो परसेंट डिदक्शन दी जाएगी कितने सालों तक पांच सालों तो अब यहां पर देखते हैं यहां पर मुझे मिस्टर एक्स लाइलिटी हम कैलकुलेट करके देखते हैं कितनी आएगी सेक्शन एक्ष्ण डबल जे एके माध्यम से और एक्टी सी और एक्टी डी की डिदेशन दी है दो लाग तो चलिए पहले उसकी कैलकूलेशन करते हैं देखिए सारी बाते समझ में आएंगी बस आप कांसेंट्रेशन से सुनते रहे और बाद में नॉट्स भी बनाने में सबसे पहले मैं मिस्टर एक्स की टेक्स लाइलिटी की कैलकूलेशन कर रहा हूं को टेक्स और मिस्टर एक्स सबसे पहले सब्सक्राइब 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 इसमें से डिडेक्शन स्लेश करनी है हमें 80c to 80 तो 80c एंड 80d की बटा डिडेक्शन दी हुई है अब को टी सी और एटी डी की डिडेक्शन का अमाउंट बेटा कितना दिया हुए दो लाग रपे तो 25 लाग में से बटा दो लाग गया तेईस लाग फिर उसको डिडेक्शन मिलेगी एटी डमल जे इटा इसमें आता है एटी अज से लेकर एटी आर डबल रडी के बीचमें कई सेक्षन आएंगे यह जो मैंने रेंज लिख्वाही है एटी एच तू एटी डबल आर बी इसमें बटा एटी आईबी हाएगा ऐगा एटी जे मिस्टर एक्स बेटा किसी का बिजनेस कर रहा है बायो डिग्रेडेबल वेस्ट और उसकी प्रोसेसिंग और एट्टी डबल जे ए सेक्शन क्या कहता है 100% deduction मिलेगी profits की और कितने सालों तक 5 सालों तो यहां पर देखो बेटा Mr. X को कितने रपे का profit हुआ था उस बिजनेस से 20 लाग का बेटा प्रोफिट हुआ था तो 20 लाखर पे बेटा यहां माइनस कर दो तो यहां पर बेटा अगर मैं बात करूं Mr. X की total income कितनी रह गई जिस पर टेक्स लगेगा वो रह गई बेटा सिरफ तीन लाखर पर रह गई अब इस total income पर बेटा क्या compute करेंगे इस total income पर calculate होगा टेक्स तो टेक्स कैसे calculate करते हैं टेक्स निकालते वे बेटा पहले देखना है कि क्या इसके अंदर कोई special income पर शामिल नहीं है पहले थाइलाग सखनील के बाद नेक्स नेक्स्ट फिफ्टी थाउजंड पचास यारी बचे बचे बचास जार का 5 परचेंट पांच परचेंड पर प्रचेंड तो बेटा सिरफ धाई हजार पे टेक्स बनां और क्योंकि बटा यह इंडीजुवल है इंडीजुल है तो ब सब्सक्राइब तो यहां तो 25 रुपे ही है तो यह बिटा माइनस कर देंगे तो यह बिटा हमारा क्या आगया नहीं लागया लोगी इसा पटेक्स बना इख दर ग्रोस्ट लाइभिटी तो यहां पर हएतब के पास कवेमें लिखें है हुँआ पो तैक्स न यहीं शोन पॉर्टा वेलफेर ऑफ नेशन गॉवर्मेंट को जो टेक्स चाहिए होता है वह वेटा कितना गया यहां पर यहां पर टेक्स गया जीरो अब मुझे एक बात बताओ जब गॉवर्मेंट के पास जीरो पर टेक्स जाएगा और इस तरीके से पता नहीं कितने टेक्स पे रहों किया होगा कुछ टेक्सेर टो ऐसे होंगे जो जीरो टेक्स पेर जिनका टेक्स ग्लकुल बनते हैं कभण के वीयों गोर्मेंट की से करना है वह कैसे करें तो गुर्मेंट में इस बात का सुल्यूशन ही इस निकाला उसके लिए एक कंसेप्ट करिया गया उस कंसेप्ट का नाम बीटा क्या है इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि जिससे गौर्वर्मेंट का जो कैश इंफ्लो है वह भी डिस्टर्ब ना गवर्मेंट के पास जो टेक्स के माध्यम से जो पैसा आने वह भी आता रहे गवर्मेंट की नीड्स भी पूरी होती रहे और दूसरी तरफ मैं यहां लिख देता हूं नीड ऑफ गवर्में पर नहीं पड़ना जी नो इफेक्ट ऑन दा डिड़क्शन नो इफेक्ट ऑन डिड़क्शन तो अल्टरनेटिम टेक्स बेटा एक ऐसा कंसेप्ट है जो गवर्मेंट ने किस परपल्स के लिए बनाया है अपनी कैश नीडज को फुलफिल करने के लिए गवर्मेंट को जो के लिए कंट्री के वेलपेर के लिए जो पैसा चाहिए वह भी आता रहे और दूसरी तरफ गौवर्मेंट ने टेक्स पेर को जो तरह तरह के इंसेंटिव दिये हैं या तरह तरह की डिडिक्शन दिये हैं उनके भी बेटा कोई असर ना पड़े अब कोश्चनराइज होता है या एऊसा कैसे होगा कि गववेंट ने क्या ऐसा बनाया क्या ऐसा गौर्मन ने जादू किया है एसा ओर्मूला बनाया है जसकी हल्प से दोना काम बन वान पूसके लिए हमें अल्टरेटिव मीनीमम страш का कंसेभ्इस Конफ को यहीं पर आपको बताूंगा इसी स्लाइड में ब्रीफ ली देखिए गोवर्मेंट ने वेटा क्या किया इस कंसेप्ट में गोवर्मेंट ने कहा कि हम टेक्स लेंगे टेक्स लेंगे किस टोटल इंकम और किस रेट से लेंगे 18.5 और प्लस इसमें बेटा सर्चार्ड भी जुड़ेगा अलग से प्लस सर्चार्ड अगर अलग से जुड़ेगा तो गोवर्मेंट ने सबसे पहले इस थो डिजाइन किया कि अध्यक्स टोटल इंकम कैसे निकाली विए यह चैपि जो एक वेक्ति की आ нем जो आपने नॉर्मल मेस्टेट से निकाल ली इसमें एक बार वह सारी डिड़क्शन एड़ कर दो जो इन तीनों से बिलॉंग करती है वह सारी डिड़क्शन एड़ कर दो चैसि पर इन तीनों में से जो बिलॉंग करती हों तो यहां पर तो इसमें ना को सेक्शन थर्टीफाइड का मैंने कोई जिकर किया है ना सेक्शन 10 डबल एक कोई जिकर किया मैंने अपने एक्जांपल में सिर्फ किसको कंसीडर किया एटीड़ जे तो अप्टूंग तो अब ध्यान से सुनिएगा इस टेक्स लगेगा एटीन पॉइंट फाइप गवर्मेंट ने एक एवरेज टेक्स का रेट निकालिया अठारा पॉइंट पांच तो टेइस लाग के अगर हम अठारा पॉइंट पांच को अपलाई करें तो यह लगबग आएगा यह मैंने कैल्पुलेशन पहले से अडवास में करके रखती हुए आपके लिए ताकि समय बरबाद ना हो चार लाग पच्छी सजार पांट इसमें बेटा चार परसेंट सर्चार्ज बेटा लगेगा निक सर्चार परसेंट यहां पर इसको देखने अड़श्टी टोटल इंकम बेटा तेईस लाग है पचास लाग नहीं तो चार परसेंट बेटा क्या जोड़ देंगे सेस जोड़ देंगे जो अल्टरनेटिग मिनिममम टेक्स है जो अल्टरनेटिग मिनिममम टेक्स होगा और दूसरा गौर्मेंट को इन दोनों को कंपेर कर लेना टेक्स एक पर noreeremal method and tax calculated as per alternative minimum tax method दोन्णों में वह जो क्या होगा higher होगा दुनों में जो higher हो ध्यान से तुनिये वो हमें pay करना पड़ेगा तो दुन्नों में higher कुन सा amount है 4250,000,000,000,000,000 ठायलाוכ गायलाख दी चार्लाख ब्यालीशजार 50,000.000,000,000,000,000,000,000,000,000 common Pi अधा South अब एक बात बताओ मुझे ठीका जी मुझे आपका रिप्लाई चाहिए जब Mr. X Mr. X को जहां 0 रुपेड देने थे टेक्स के सरकार को अब सरकार को या income tax department को कितने रुपेड देने पड़ रहे है चार लाख 42,520 तो यह बताओ क्या Mr. X को दर्द होगा या नहीं होगा इससे यह बात प्रूव होती है कि मर्द को दर्द होता है जी बेटा Mr. X को दर्द बेटा जरूर होगा क्योंकि जहां उसने 0 रुपेड टेक्स पे करना था वहां उसको चार लाख 42,520 रुपेड बेटर टेक्स के देने पड़े तो पेंत होगा है किляется क्या कहती है या इНकम इक सिंट मत करो हम आपके दर्द का निवारान करते हैं को सबसे पहले निकाल ले 14520 टेक्स दिया उसनेufficient उसने और बनता कितना था और जिरो कितना की तो था 4520 टेट दिया अब ध्यान से सुनियेगा यह 440520 गया है करेड़िट इसका इनाम रख रख दिया ँब किसक्रेड़िच और लिए सब्सक्रेड़िट है इनकम टेक्स द्पार्टमेंट कहता है मैं इसका क्यूचर में फाइदा दूगा अगले साल में आपको इसका बेनिफिट दूगा तो चार लाख डियलिस जार पांक्सो बीस रफे का बैनिफिट कहता है मैं अगले 15 साल तक आप इसका बैनिफिट लोगे कितने सालों कर फंद्रा कि चै tile क्या कूशा मिश्टम पूछा कैसे दो गे बैनिफिट है कि इंकम टेक्स डिपार्टमेंट क्या कहता है किते जिस साल वी आपका नॉर्मल इंकम पे चक्षपयोगा यदि वह जादा बने गा मालीजिए इस साल तो क्या था किस से मैं से जादा बना था नॉर्मल टेक्स माल लिए एक टिएर नेक्स्ट यह डियर बिटा क्या होगा यह ने जी ओने सी रुट नॉर्मल टेक्स बना या नॉर्मल टेक्स बना स्पोस करो नॉर्मल टेक्स बिटा बना 22 लाग ठीक है मैं जूम कर रहा हूं तो दो लाख बीस लाग नॉर्मल टेक्स भी दो बीस बना और अल्टरनेटी मिनिमम टेक्स बना विटा स्कॉल करो यह बना स्कॉल करो एक लाग तो अब मुझे यह बताओ पहले तो दोनों में से कौन सा पेकर नौत है यह फिटा बीस इकिस में उसको कोसा टेक्स भी जोबहुपने क्या क्या होगा है अब नॉर्मल टेक्स बना दो बीस और अल्टरनेटी मिनिमम टेक्स बना रहा है लाग और तो विच विट अवर इस पर इस साल भरने के लिए लाइबल है वह कैईगा जिए पिछले साल भी मैंने पालतु दिया हुआ था तो पिछले साल का जो इसको माइनस गर्वर्मेंट यहां पे उसकी डिडुक्शन देगी तो यहां पर उसका बैनीफिट मिलेगा अब बैनीफिट सुनना ध्यान से बैनी सब्सक्राइब और उसकी टेक्स लाइलिटी क्या हो जाएगी कौन से एर की टेक्स लाइलिटी निलो गई सब्सक्राइब क्या आएगी तोड़ा सब्सक्राइब करऊंगी इसी मिस्टेक होगी है मर्टियान से सुना लो जी इंकम टेक्स डिपार्टमेंट वेटा क्या कहता है यहां पर कि जो पिछले साल आपने चार लाख बीस जार पांसो बीस रुबे मुझे फालतू दिये थे इस साल मैं उसकी आपको क्या दूँगा लाख बैनिफिट दूँगा और बैनिफिट इससे ज्यादा नहीं है इस साल उसने दो लाख बीस जार पी पेटा पे करने हैं इस साल जो मिश्टर एक्स की पेमेंट बनती है और पिछले साल उसने चार लाख बैलीच जार पांसो बीस रुबे जो फालतू दिये थे उसका उस तो नोर्मल टेक्स और हमिपकाड का डिप्रैंस बनेगा नॉर्मल टेक्स और का डिप्रैंज कितना बनेगा दो वीज में से एक लाग एक और एक बीश इंकम टेक्सoly Earlier यानिहीं कि आपको एक लाखर में अभी भी देने पड़ेंगे कोई दोचना व में आपको एक लाख रिप्र करना पढ़ेगा और आपके टोटल अमाँट जो क्रेडिट का जो डिह लाख कि तो बाकि बीटा कितने बचे बाग्वी बचे टीन लाख बाइस हिजार पांक तो यह बटा कैरी फॉर्वड हो जाएंगे और आगे अज़स्ट इस समाउंट को कैरी फॉर्वड करके और अगले सालों में बटा अज़स्टमेंट की जाएगे ठीक है तो यह बटा हमारा एम्ट का केंसेप्ट है फंद्रा साल तक इसको कैरी फॉर्वड कर सकते हैं तो होप सो बटा आपको अच्छे से समझ में आया होगा अब आपको होगे सर यह तो बहुत जादा ओवर हो गया हमें दुबारा से समझाए बटा मैं अभी अपना आप टेंशन ना ले किसी वीची अपनी सारी चिंटाएं मेरे उपर चोड़ दीजिए चलिए आगे बढ़ते हम देखो अभी सारी बाते में रिपीट करूँगा एक अग्जाम्पल लेकिए इसे मैं अब मैं आ जाता हूं अपनी दूसरी स्लाइड को लो यहां आ आगे इसको रीड कर लीजिएगा और इसके नोट्स बना लीजिएगा इसके का कंसेप्ट क्यों इंट्रोड्यूस कि सबसे पहले आपको सेक्शन ध्यान रखने अल्टरनेटिंग मिनिमूम टेक्स के लिए जो सेक्शन है वह हमारा कोंसा है 115 जेसी यह विटा हमारा सेक्शन है और टेक्स किसके लगता है इसमें अट्जस्टी टोटल इंक अब सारी अब बेटा फटा बट हो जाएगा आप टेंशन ना लिए अठारा पांच परसेंट बेटा रेट है और प्लस तरचार भी बेटा लगेगा और सैस्ट भी लगए और इसको हमके बोलते कहा ह एक बीटा मैट भी होता है मिनिममम अल्टरनेटिव टेक्स वह यहां पर नहीं लगेगा वह कंपरीज पर लगता है ठीक है एक एक अटी अट भी होता है ध्यान रखना दोनों में डिफ्रेंस मैट सिरफ कोंसे ससी के लिए है और पूर्पूरेट असे लिए तो एक्जाम के अगर आपने पेपर में इसको ऐसे लिख दिया ना मिनिममम अल्टरनेटिव टेक्स लगाते हुए देर नहीं लगाएगा और जीरो मार्ट देगा ठीक है तो अल्टरनेटिव मिनिममम टेक्स दिहान अगना मैट भी है एक कंसेप्ट मैट लगता है कंपनी चलिए हम आगे म अब आता है कि मैट एपली केबल किस किस तर सेटी पर होता है हां जी सुनिए दिया है सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं इंडिज्वल एचुएफ एओपी बीवाई और आर्टीपीशल जूरी जूरी जूरीडीशल पर इनके उपर मैट अपलाई होता है या नहीं पहला है यह एपली केबल है बट उसके लिए बिटा कुछ कंडिशन से विद सब्जेक्ट तू सम्कंडिशन अगर वह कंडिशन फुल्फिल होंगी तभी मैं एम्टी लागू होगा अदर्वाइस नहीं लगेगा वह कंडिशन कौन कौन सी है हां जी तब पहली कंडिशन उस individual की या assessing की जो adjusted total income है वह 20 लाग से ज्यादा होनी छाइए सबसे पहली कंडिशन यह है adjusted total income 20 लाग से ज्यादा होनी होगी तब ही यह concept लागू होगा अगर 20 लाग से कम है adjusted total income तो उस case में एम्टी का concept लागू नहीं होगा पहली कंडीशन, दूसरी दूसरी कंडीशन यह है उस असेसी की करदाता की टेक्सपेयर की जो है बिजनेस और प्रोफेशन हेड़ की इंकम जरूर होनी चाहिए, वहां जो जो है, जैसे हमें 5 हेड़ की हैं, में असेशी ने कुछ डिडिक्षन भी क्लेम की हूँ कुछ ऐसी डिडिक्षन है जो असेशी ने क्लेम की हूँ कौन-कौन सी डिडिक्षन section 80-80-RB एटिक है ये गवर्मेंट ने कुछ iinscenty निया एन कुछ ृच्छन खेक्ष की सेविंग के लिए तो यहां पर लिखा हूँ है ATH से लेकर ATRRB की डिड़क्शन ने, इन में से किसी भी सेक्शन की असेसी क्या ले चुका हूँ, डिड़क्शन ले चुका हो, except ATP, ATP को छोड़ कर, ATP को बाहर रहे हैं, हाला कि P जो अलफाबेट है, वो H और R के बीच में आता है, तो ATP सेक्शन को छोड़ कर, बाकि कोई सा भी सेक्शन हो, जैसे ATI है, ATIA है, ATIB है, ATIC है, फिर बेटा, ATWQ है, ATWQB है, ATWJ है, वो सारे सेक्शन जो है, उन में से किसी भी सेक्शन के अंदरागर उसे ने डिड़क्शन दी है, तो AMT का कंसेप्ट लागू होगा, या फिर उसने सेक्शन 35 ADT डिड़क्शन वो ले चुका हो, या फिर बेटा, वो सेक्शन 10 AA की डिड़क्शन ले चुका हो, अभी सिरफ इनके बेटा मैं बार-बार बोलना हूँ, इनके सिरफ नाम याद रखने है, ठीक है जी, आप इनमें डिटेल में मत सोचना कि ये सेक् सब्सक्राइब कर रहा हूँ, सबसे पहली कंडिशन क्या थी, अधिस्टी टोटल इंकम, 20 लेक से जादा होनी चाहिए, ठीक है बेटा, बिजनेस और प्रोफेशन हैड की इंकम जरूर से जरूर होनी चाहिए, और असेसी ने डिड़क्शन क्लेम की हो, कौन-कौन से सेक्श बात करते हैं, क्या फॉर्म के ओपर यह सेक्शन एपलीकेबल है या नहीं है, येस और नो, खांजी बता, तो हम चैप्टर किसका कर रहे हैं, और फॉर्म के चैप्टर में जो मैं ये बता रहा हूं आपको, तो येस एपलीकेबल है, बट यहां ध्यान रखिएगा, फॉर् इडिशन नहीं है, पश्क वाली, बाक्री दोनों बेटा हैं, इक प्रॉफिट एड गेम, बिजनेस और फ्रॉफेश्न एड की इंकम होनी है, बिजनेस और प्रोफेश्न एड की इंकम तो होगी होगी, क्योंकि फार्म है, फो बाट जबेंस ही तो ए Ariya कि परकल है, इनस्फ सब्सक्राइब क्या क्लेंट क्लेंट सिर्फ दो कंडिशन इसकी कोई जरूरत नहीं यानि ही चाहे फार्म की अड़्जस्टी टोटल इंकम बीस लाग से क्या बने ज्यादा बने क्या बने किस में अल्टर्णेटी मीनिमम टेक्सा केंज़्ड लागु होगा ही खोगा फिर बिटा थे नेक्स्ट नेक्स क्या बतायां कॉर्पूरेट असले विटा मतलब कंपनी के केस में क्या यह एक लागू होगा तो आसर इस नौ क्योंकि बेटा मी ने आपको एक बात बत इसमें करने का तरीका बी अलग है यहां पर जो हमारा कंसेप्ट है यहां पर दुनों के पीछे सेम है एम टी और एम मेटी के पीछे जो परपज है वह सेम है और इन दोनों में से पहले जो इंट्रोडियूज किया था पहले मैट इंट्रोडियूज किया था यह कंसेप्ट बीटा बाद में इंट्रोडियूज किया गवर्मेंट में पहले यह कंसेप्ट इंट्रोडियूज हुआ था इस कंसेप्ट की सफलता के बाद इस बाद में एम् कि नाम अलग देने के पीछे बीटा रीजन यह है क्योंकि दोनों की कैलकुलेशन का मैट अलग अलग है इसे लिए उसका नाम एक का मैट रख दिया एक का अल्टरनेटिंग इनियुन टैक्स अब बात ही आती है कि यह बार बार हम एक वर्ड यूस कर रहे हैं चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं इसको कैसे कैलकुलेट करने बहुत ही सिंपल है आप तो होगे सर मजा आ गया इसमें तो इससे असान तो कुछ होई नहीं सकता देखिए क्या करने आपको सबसे पहले टोटल इंकम ले लेनी है टोटल इंकम जो आप यूजवली कैलकुलेट करते हैं टोटल इंकम का मतलब सेक्शन एक्टी टैन डवले जो किस पर लगव होता है स्पैशल एकनॉमिक जोन पर यह एड करतेंगे सेक्शन थर्टी फाइड यह स्पैसिफाइड बिजनेस के उपर लगव होता है पुछ एक बिजनेस स्पैसिफाइड बिजनेस की केटेगरी में आते हैं जैसे मैंने बताता है कोल्ड चेन फैसलीटी है तो वह एड हो जाएगा और इसमें बटाया थे कुछ बिजनेस आते हैं जैसे होटल है एक्सपॉर्ट इंडस्ट्री एक्सपॉर्ट हाॉसिस पैलो और इसके अंदर लेशरा इंफ्रास्ट्रॉट्चर बिजनेस गी डाएज़ारी इसमें इसमें डिटेक्शन से बट हमें सिरब वही बात कर रहा हूं हि कि इनके नाम याद रखने है उन्हीं से हमारा टोटल इंकम आ जाएगी अब हमने करना क्या है अब टोटल इंकम के उपपर हमें क्या कैल्कुलेट करने है हां जी अब टोटल इंकम की हेल्प से हम क्या निकालेंगे अल्टरनेटी टेक्स मैंने अभी बताया पीछे किस रेट से 15 परसेंट 18.5 परसेंट और साथ में बिटा सरचार लगेगा जब इंकम फॉर्म की बात कर रहे हैं इंकम कितने से जादा हो एक करोड से जादा हो जूब हैंट निन्द इंकम 50 लाख से जादा हो विस तो भी बिच इसके तो रेट विटा इसका रेट तो है 12 परसेंट के केस में इंडीजिवल के केस में तो इसको मैंने अल्टरनेटिंग मिनिमूम टेक्स का जो भी अमाउंट आएगा इसको के तो के मतलब . अल्टरनेटिंग मिनिमूम टेक्स का मतलब बिना गुस्त का जैसे लुडूर्मल्ट टेक्स के हुए और फिर उसको बड़ा किस से दीनोट करेंगे और फिर हमें यह देखना है कि दोनों में जो विच एवरीज हाइर होगा वह हमें पे करना पड़ेगा अब आता है कि टेक्स पे कितना करना है उसके लिए विटा हमें कंपरिजन करने किसका कंपरिजन करने है एक विटा हमें एको देखने और देखने दोनों में जो फिर होगा अगर एब टाहर आप दीसे तो एक करना पड़ेगा यानिकी एंट करना पड़ेगा यदि बी हाई रहे तो नॉर्मल टेक्स पे करना पड़ेगा तो इसको लिखना कैसे है अगर एबी से ग्रेटर है तो अल्टरनेटी मिनिममम टेक्स और यदि एबी से चोटा है यानिकी बी बड़ा है तो उसकेस में नॉर्मल टेक्स सिंपल सा रूल याद रख लो दोनों में जो बड़ा हो वह इंकम टेक्स दिपार्टमेंट को पे करना पड़ेगा कहने का मतलब मान लीजिए मेरी टेक्स लाइबिटी आई हां जी बतार एमटी से एमटी जो अल्टरनेटी मिनिमम टेक्स है उससे मेरी टेक्स लाइबिटी करना पड़ेगा टेक्स टेबल टेक्स पेबल हो जाएगा पचास लिए ठीक है जी